नोकिया ब्रांड के फोन को बनाने वाली कमपणी एचेमडी ग्लोबल ने अपने नोकिया 6.2 स्मार्ट फोन के लिए Android 10 अपडेट को जारी कर दिया है नोकिया ब्रांड के इस फोन को मिले नए अपडेट के साथ भारत मेरा है रहे नोकिया 6.2 यूजर को Android 10 फीचर्स तो मिलेंगे ही लेकिन साथ ही साथ कुछ बक्स को भी फिक्स किया गया है हमडी गुलोबल के चीफ प्रोडक्ट ओफिसर जुहो सर्विकास ने हाली में ट्वेट कर नोकिया 6.2 को मिले नए अपडेट की जानकारी दी थी नोकिया 6.2 को मिले अपडेट का फाइल साइज 1.44 GB है फ्रेंड अपडेट के साथ नोकिया स्मार्टफोन को एप्रेल 2020 सेकुरेटी पैज भी दिया जा रहा है इसके अलावा सिस्टम वाइड, डार्क मोड और नेविगेशन कंट्रोल, स्मार्ट रिप्लाई, प्राइवेसी और लोकेशन डाटा के लिए अतिरिक्त कंट्रोल जैसे फीचर्स भी जुडेंगे अगर आपको भी अभी तक लेटेश्ट अप्डेट का नोटिफिकेशन नहीं मिला है तो आप सेटिंग सोफ्ट्वेर अप्डेट में जाकर अप्डेट की जांच कर सकते हैं कंपानी ने फोरम पर या भी बताया है कि इन देशों में से 10% को नोकिया 6.2 अप्डेट मंगलवार को प्राप्त होगा और 50% को 1 माई को मिलेगा इन सभी छेत्रों में 3 माई तक अप्डेट पूरी तरह से मिल जाएगा अगर बात करें अप्डेट की तो अप्डेट भारत के अलावा बेलजिया मंगलादेश फिनलैंड कमबोडिया रूस और फ्रांस समेथ कई अन्य देशों के लिए भी जारी हुआ है इस फोन का पहला फेज 28 अप्रिल को 10% देशों के लिए जारी हुआ कमपानी ने बताया कि 50% देशों में अप्डेट 1 माई तक वहीं अन्य सभी छेतरों में अप्डेट 3 माई तक पूरी तरह मिल जाएगा अगर आपको नहीं मिला है फ्रेंड तो 1 माई का वेट कीजिए और 1 माई को भी नहीं होता है तो 3 माई को हर हाल में सब को मिल जाएगा फ्रेंड यहां पर एक बात गौर करने वाली है और वहा हिया है कि भारत इस लिष्ट के पहले ही फेज में है नोकिया 6.2 स्मार्टफोन बारहवा ऐसा नोकिया फोन है जिसे एंड्रोइड 10 अपडेट मिल जुका है याद करा दे फ्रेंट किससे पहले Nokia 8.1, Nokia 8.0, Nokia 7 Plus, Nokia 7.2, Nokia 7.1, Nokia 6.1, Nokia 4.2, Nokia 6.1 Plus, Nokia 3.2, Nokia 2.2 और Nokia 2.3 स्मार्ट फोन्स अपग्रेड हो चुके हैं चलिए फ्रेंड आपको दिखा देते हैं जुहो सरविकास के तरफ से किये गए ट्वीट तो अब देख सकते हैं यह रहा है ट्वीट का स्क्रीन शॉट इसमें लिखावा फ्रेंड Nokia 6.2 अप्डेट की इंफ्रमेशन आपको हेलफूल लगी होगी अगर वीडियो आपको पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चलाओ सब्सक्राइब करना ना भूलें